You can not scale your business alone. ये कोई नई बात मैं नहीं बता रहा हूँ, आप सभी जानते हैं कि अकेले आप बहुत बड़ी चीज़, एक बड़ा पहाड़ नहीं तोड़ सकते। बट यहाँ पे एक मैसेज है और मैसेज के साथ साथ एक अपडेट भी शेयर करना चाहता हूँ मैं आप लोगों के साथ, और उस अपडेट के माध्यम से मैं उस मैसेज को बताना चाहूँगा। So that update is one of our community members recently revealed his results and he has generated more than 90 lakh INR of revenue within 4 months. I want to emphasize the point that within 4 months. So the point is कि वो कैसे वो कर पाए, वो सारी चीज़ें, वो results अपने लिए कैसे achieve कर पाए, is not because he was super excellent or a super or was a super human that did everything alone and मतलब उन्होंने कोई जादू की छड़ी घुमाई और नोटों की बारिश हो गई। This is not the way things work, right? So उनके वर्क के पीछे भी और मैनी सक्सेसफुल या most of the successful people या पर्सन या फिर बिजनेसेस के पीछे आप देखोगे that they hire people simply. So whether you are doing freelancing, whether you are in SMM, whether you are in products, कहीं भी हो आप, किसी में भी हो, you need more people, believe me. अब वो people आपके पास कैसे आएंगे? इधर सिंपली इधर हायर इंटर्न्स और टीममेट्स ऑन सैलरी बेसिस और फ्रीलांसर्स फॉर योरसेल्फ, और I mean बहुत सारे तरीके हैं, आप कोलैबोरेट कर सकते हो लोगों के साथ, कोलैबोरेशन करो, कोलैबोरेट करके और अपने टीम में लोगों को ले आओ and grow. Otherwise scaling possible नहीं है, बिलीव मी। आप एक लेवल तक चले जाओगे और उसके बाद वहाँ पे ऐसे ग्राफ जाएगा आपका, ऐसे, वो ऐसे नहीं जाएगा जैसे अभी आपने सुना ना 90 लाख, और इस तरह के रिजल्ट्स आपके पास नहीं आएंगे। सो आप कितने भी एक्सपर्ट हो, बढ़िया है। एक एग्जांपल मैंने सुना था कहीं पे क्यों, मैं मिस्टर बिंद्रा को फॉलो करता हूँ और बिजनेस लेसन्स काफ़ी उनसे सीखे हैं मैंने। लल्लू लाल गुलाब जामुन वाले, एक बहुत बढ़िया एग्जांपल वो दिया करते हैं कि लल्लू लाल गुलाब जामुन वाले और उनका गुलाब जामुन बहुत अच्छा था और उन्होंने अब उनका गुलाब जामुन बहुत दूर दूर तक मशहूर था। इनफैक्ट कि न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी से लोग आते थे उनके पास गुलाब जामुन खरीदने के लिए, इतना टेस्टी बनाते थे वो। बट वो उनकी गुलाब जामुन की जो दुकान थी वो एक दुकान पे ही बैठे रह गए। आज भी वो गुलाब जामुन बनाते हैं और आज भी लोग वहाँ से लेके आते हैं ले जाने के लिए गुलाब जामुन को, दूर दूर से लोग आते हैं। So the basic idea is कि अगर वो चाहते तो उस गुलाब जामुन को एक ब्रांड बना सकते थे, लल्लू लाल्स गुलाब जामुन ब्रांड बना सकते थे। Are you getting my point, right? So यही चीज़ है कि आप चाहे किसी भी इंडस्ट्री में हो, कोई भी बिजनेस कर रहे हो, स्केलिंग के लिए आपको प्रोसेस बनाना होगा। उस प्रोसेस बनाइए और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग को लेके आइए, लोगों को लेके आइए अपने टीम के अंदर। Only and only then the scaling is possible. So this is the point and this is the message for today. कैसा लगा आप लोगों को? Thank you so much for watching.